यहां हम आपको अनुश्का सेंस लेकर जन्नत जुबैर और अवनीत कॉर जैसी टीवी आक्ट्रिस की नेट वर्थ के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने कम उम्र में सफलता हासिल की है ज्यादातर लोगों को entertainment industry में अपनी पहचान बनाने और एक मुकाम हासिल करने में एक लंबा समय लग जाता है कई बार तो पूरी जिन्दगी भर कोशिश करने के बाद भी लोगों को वर्थ सफलता नहीं मिल पाती जिसकी तमन्ना हर कोई रखता है हाला कि तीवी इंडिस्ट्रिस की कुछ ऐसी भी actresses हैं जिन्होंने बेहर छोटी उम्र में ही काम्यावी हासिल की सबसे पहले बात करते हैं तीवी की child actress अशनूर कौर की जो अभी सिर्फ 18 साल की है लेकिन सफलता के मामले में वह किसी बड़ी actress से कम नहीं ये रिष्टा क्या कहलाता है फेम अशनूर कौर की इंस्टाग्राम पर भी तगडी fan following है खबर लिखे जाने तक उनके 9.5 मिलियन से ज्यादा followers है जो लगातार बढ़ रहे है अच्ट्रिस की net worth 11 करोड रुपए है तीवी से अपने करियर की शुरुआत करने वाली छोटे प इतनी कम उम्र में ही वह काफी famous actress बन गई है जिन्हें इंस्टाग पर 32.7 मिलियन यूजर्स फॉलो करते हैं अवनीत की net worth 11 करोड रुपए है तीवी की एक और अदाकरा अनुष्का सेंड भी काफी famous है यहां में घरगर खेली से बतोर चाल्ड अक्ट्रस अपने acting करियर की श 20 साल के अनुष्का कई सीरियल्स के साथ 7 music albums में भी नजर आ चुकी है फिलहाल वर कोरियन ड्रामा में बीजी है इंस्टाग्राम पर अनुष्का के 49 मिलियन फॉलोवर्स है और उनकी टोटल नेट वर्थ 14 करोड रुपए है जन्नत जुबैर किसी परिचय की मोहताज नहीं ह जन्नत ने टीवी शो दिल मिल गए से बतोर चाइल्ड अक्ट्रेस अपनी अक्टिंग की शुरुआत की थी हाला कि उन्हें चाइल्ड अक्ट्रेस के तौर पर असली पहचान टीवी शो फुलवा से मिली थी इसके बाद वर तू आशकी में नजर आई जिसमें वर लीड रो अपने अत्रंगी फैशन और ड्रेसेस की वजह से चर्चा में रहने वाली इंटरनेट सेंसेशन उर्फी जावेट भी पॉपुलारिटी के मामले में किसी से कम नहीं भले ही उर्फी अपने अजीब और गरीब ड्रेसेस को लेकर ट्रोल होती रहती है लेकिन फैशन पर 4.1 मिलियन यूजर्स फॉलो करते हैं काचा बादाम से फेमस हुई सोशल मीडिया इंफ्लोएंजर अंजली अरोडा भी बहुत कम समय में काफी फेमस हुगई सोशल मीडिया पर इनके डैंस मूव्स के लाखों दिवाने हैं अंजली महस 22 साल की है और इंस्टा पर इनकी फैन फॉलोविंग 12.2 मिलियन से जादा है उनकी नेट वर्थ 3 करोड रुपए बताई जाती है